नमस्कार दोस्तों, आज एक और खास विषय पर वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, इसमें मैं बात करने वाला हूं ग्राम प्रधान का चुनाव जीतने की ट्रेनिंग। ये वैसे तो मैं वीडियो नहीं बना रहा था क्योंकि इसमें बहुत सारे पेड कंटेंट मिलने वाला है और कई लोग जिन्होंने पेड ट्रेनिंग ली हुई है या जो पेड ट्रेनिंग ले रहे हैं उन्हें फिर ये लगेगा कि यार हमने पैसे दी और सर ने वो चीज़ें फ्री में दे दी। लेकिन इस वीडियो को बनाने की वजह यह है कि एक साथी का मुझे एक व्हाट्सएप आया और जिसने मुझे मजबूर किया ये सब तैयार करने के लिए। उसने कहा कि सर मैं वाकई देश के लिए, अपने गांव के लिए, समाज के लिए, भारत की राजनीति को बदलने के लिए कुछ करना चाहता हूं और आपका साथ, आपका सहयोग चाहिए। मेरे पास बहुत ज्यादा पैसे नहीं है कि मैं आपकी ट्रेनिंग अफोर्ड कर सकूं, लेकिन मेरी आर्थिक स्थिति इतनी भी खराब नहीं है कि मैं चुनाव ना लड़ पाऊं, बट मैं चाहता हूं कि आप थोड़ी थोड़ी ट्रेनिंग मुझे दे दें। मैंने पहले सोचा कि नहीं, नहीं देनी चाहिए, फिर मुझे लगा कि यह अकेला व्यक्ति नहीं है, ऐसे ना जाने कितने लोग होंगे जो वाकई ग्राम स्तर पर बड़ा बदलाव करना चाहते होंगे, तो उन्हें मुझे कुछ इनपुट दे देना चाहिए। तो मैं ब्रीफ में ट्रेनिंग दे रहा हूं। ट्रेनिंग में क्या-क्या सीखने को, कौन-कौन से टॉपिक मिलने वाले हैं, उनके बारे में बात करेंगे और कैसे आप ट्रेनिंग में इस ट्रेनिंग को इस्तेमाल करके अपने आप को राजनीति में स्थापित कर सकते हैं, ग्राम स्तर की राजनीति में सफल हो सकते हैं, चुनाव जीत सकते हैं। आ, कोशिश करेंगे पांच या छह पार्ट में इस ट्रेनिंग को किया जाए और 10-10, 12-12, 15-15 मिनट के वीडियोस हों और हर वीडियो में 3-4 टॉपिक को कवर किया जाए। आज की टॉप आज की वीडियो में चार टॉपिक में मैं कवर करने वाला हूं। सबसे पहला, ग्राम सभा को चुनते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, इस पे मैं बात करूंगा। जब भी वैसे तो हम जहां रहते हैं हमें उसी ग्राम सभा से चुनाव लड़ना चाहिए, लेकिन जरूरी नहीं है कि वही ग्राम सभा से आप चुनाव लड़ें। आप क्योंकि चुनाव आयोग के रूल के हिसाब से आपका वोटर आईडी कार्ड जहां का है हम वहां से चुनाव लड़ सकते हैं, तो आपको समीकरण देखने होंगे। समीकरण यदि आपके फेवर में आपके ग्राम सभा के हैं तो वहां से, यदि आपके ननिहाल से समीकरण आपके फेवर में है तो वहां से, यदि आपके ददिहाल में समीकरण फेवर में वहां से, यदि आपके इन लॉज के यहां से आपके समीकरण फेवर में तो वहां से, यदि कोई लड़की है बिहाई हुई है और उसका मैके में ज्यादा अच्छे समीकरण है तो वहां से, अगर ससुराल में ज्यादा अच्छे समीकरण है तो ससुराल से। हमें सारे समीकरण देखने होंगे तब जाकर के हम ग्राम सभा को चुने। तो हमें यह ध्यान रखना है कि जहां पर समीकरण हमारे फेवरेबल हों। अब समीकरण फेवरेबल की क्या पैरामीटर है, क्या परिभाषा है, कैसे माने कि हमारी ग्राम सभा में समीकरण हमारे फेवर में है या हमारे खिलाफ है। तीन चीजें हैं जिससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। नंबर वन, जहां पर उस ग्राम सभा में आपकी छवि, आपकी इमेज फेवरेबल हो, या अगर फेवरेबल ना भी हो तो न्यूट्रल हो, खराब ना हो। तो अगर आपकी छवि खराब नहीं है, न्यूट्रल है या फेवरेबल है, वहां पर वहां के समीकरणों के हिसाब से, जातिगत समीकरणों के हिसाब से, धार्मिक समीकरणों के हिसाब से, आर्थिक समीकरणों के हिसाब से, तो वहां पर चुनाव लड़ा जा सकता है। दूसरा, कम से कम आपके अपने परिवार के खानदान के या कुनबे के कुछ वोट होने चाहिए। कुछ वोट इन द सेंस दस घर हो और हर घर में पांच पांच वोट है तो पचास वोट काफी है। अगर किसी गांव में दो जगह आपके समीकरण फेवरेबल है, आपकी अपनी जगह भी और अपने ननिहाल में भी, या एक तीसरे गांव में भी जहां आप पढ़ाई की है आपने या आपने ज्यादा समय गुजारा या आप कोई व्यापार करते हैं वहां पर, तो तीनों जगह कंपेयर करो कि कहां सबसे ज्यादा वोट आपके अपने हैं, कहां अपने खास लोग आपके पास ज्यादा हैं, वहां पर चुनाव जीतने की संभावना अधिक होती है। तीसरा, फेवरेबल है या नहीं कैसे पता चलेगा? वहां के वर्तमान प्रधान की स्थिति, जो वर्तमान प्रधान है वो कैसा है और उसके कंपैरिजन में आप कहां टिकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि जहां हम रहते होते हैं, जहां से हमें चुनाव लड़ना होता है, वहां की स्थिति उतनी फेवरेबल नहीं होती है। वहां पर किसी पर्टिकुलर परिवार का वर्चस्व होता है, कोई पर्टिकुलर व्यक्ति ऐसा होता है जो हमसे ज्यादा पावरफुल है, दबंग है, पैसे वाला है या किसी और चीज में संपन्न है, तो उससे बेहतर यह रहता है कि जहां पर थोड़ा इजी कॉम्पिटिशन हो, जहां पेनिट्रेट करना आसान हो। तो पहला तो ट्रेनिंग में हमें यह सीखना है कि हमें अपनी ग्राम सभा कैसे चुननी है, जिसके बारे में मैंने बताया। दूसरा टॉपिक जिसमें मैं ब्रीफ में आपको बताऊंगा, ट्रेनिंग मतलब क्या चीज आपको जरूर सीखनी चाहिए या किस चीज का और ध्यान रखना है। दूसरा होता है आपकी अपनी स्थिति, आपकी आर्थिक स्थिति, आपकी मानसिक स्थिति, आपकी राजनीतिक स्थिति, आपकी शारीरिक स्थिति, आपके साथ के जुड़े हुए लोग, आपकी टीम। तो आप अपनी स्थिति देखिए कि आपकी स्थिति कहां फेवरेबल है। जहां पर फेवरेबल है उस स्थिति के हिसाब से आपको चुनाव लड़ना है और ग्राम सभा जब चुन ली है तो अपनी स्थिति को मजबूत करना है। मैंने पहले भी कई वीडियो में बताया कि जब आप राजनीति में जाते हैं तो इस सोच समझ करके जाइए, क्योंकि राजनीति में यू टर्न नहीं है, वापसी का कोई रास्ता नहीं है। और आप युद्ध लड़ने जा रहे हैं, ये युद्ध होने वाला है, भले ही वहां खून खराबा ना हो, वैसे तो ग्राम सभा में हो भी जाता है, लाठियां डंडे चल जाते हैं और कई बार गोलियां भी चल जाती हैं, लेकिन फिर भी अपनी स्थिति को देखिए, आपकी स्थिति कैसी है और उसको मजबूत करने की कोशिश करिए। ज्यादा से ज्यादा लोगों को अपने साथ जोड़िए, टीम बिल्डिंग पर फोकस करिए, ज्यादा से ज्यादा लोग आपके साथ जुड़ पाए, कनेक्ट हो पाए, और हो सके तो अपनी जाति धर्म के अलावा भी दूसरी जाति धर्म के लोगों के साथ कनेक्ट होना शुरू करिए। जब आप दूसरी जाति धर्म के लोगों के साथ कनेक्ट होते हैं, पेनिट्रेट करते हैं, तो इससे आपको दो फायदे होते हैं। पहला फायदा, आपकी अपनी लीड बढ़ जाती है, और दूसरा फायदा, दूसरा विरोधी जो है उसकी लीड को कम किया जा सकता है। और एक एक वोट तोड़ना विरोधी का आपको दो वोटों का इजाफा करता है। आपने अगर उस वोट को स्वीकार प्राप्त कर लिया जो विरोधी को मिलने वाला था, तो दो, आपने उसको दो डैंड दे दिए, एक वोट उसका चला गया और एक वोट आपका ऐड हो गया। तो हमेशा एक वोट को दो काउंट करके चलिए, जिस वोट को भी आप तोड़ लेंगे। जातिगत समीकरणों को तैयार करना, धार्मिक समीकरणों के हिसाब से अपनी टीम को बिल्ड करना।
तीसरी चीज, टीम में किस तरह के लोग रखे जाएं और टीम कैसी तैयार की जाए। मोटे मोटे तौर पर हर चुनाव में अलग अलग काम के लिए अलग अलग टीमें होती हैं, तो टीमें डिपेंड करती हैं आपकी ग्राम सभा के साइज पर। अमूमन एक ग्राम सभा में हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ, दो हज़ार वोट होते हैं, बट कई ग्राम सभाएं हमारे यहाँ पर पंद्रह हज़ार, बारह हज़ार, दस हज़ार वोट की भी हैं। तो जितनी ज़्यादा बड़ी होगी उतनी ज़्यादा टीमों की जरूरत होगी या टीम के साइज उतने ज़्यादा होंगे। मोटे मोटे तौर पर गांव पर आपको प्रमोशनल टीम जरूर चाहिए होगी, तो एक प्रमोशनल टीम तैयार करके रखिए। आपको एक फंड रेजिंग टीम चाहिए होगी, फंड रेजिंग टीम तैयार करके रखिए। आपको एक कैंपेन टीम चाहिए होगी जो पूरा कैंपेन को मैनेज करेगी, उसको तैयार करके रखिए। आपकी एक सोशल मीडिया टीम होगी जो सोशल मीडिया पर काम करेगी, उसको तैयार रखिए। इसके अलावा आपके स्ट्रेटजीज होने चाहिए जो आपके लिए रणनीति बनाने का काम करें, तो एक टीम रणनीतिकार की भी होनी चाहिए। उसमें एक या दो लोग हो सकते हैं जो लोग आपके साथ बैठ करके रणनीति बनाएंगे और जब भी जो चुनौती आएंगी उन सारी चुनौतियों से पार पाने की कोशिश करेंगे। तो इस तरह से आप चुनाव जीतने में ये चीजें मदद कर सकती हैं। चौथी चीज, बूथ का मैनेजमेंट। वैसे तो बूथ लेवल मैनेजमेंट में जैसे मैंने कहा ये सारी चीजें मैं ट्रेनिंग में सिखाता हूं, बट मैं ब्रीफ में बता रहा हूं। आप अपने ग्राम सभा में जितने भी बूथ हैं, अमूमन 500-600 वोट पर एक बूथ होता है, तो अगर आपके यहाँ 2000 बूथ वोट हैं तो चार बूथ होंगे, 10,000 हैं तो उस हिसाब से आपके यहाँ पर 15 या 18 बूथ होंगे, 20 भी हो सकते हैं। हर बूथ पर कम से कम 5-5 लोग चाहिए होंगे आपको। अब आपको ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा जो बूथ इंचार्ज बन सके, जो बूथ टीम का मेंबर बन सके। बूथ इंचार्ज में क्या-क्या गुण होने चाहिए, बूथ इंचार्ज कैसे तैयार करना है, कम से कम 3 महीने पहले तैयार करनी है बूथ की टीम, बूथ की टीम को क्या-क्या काम देना है, वो किस तरह से आपको लोगों से मिलवाएगा, किस तरह से आपका प्रमोशन करेगा, किस तरह से वो वहां लोगों में आपकी लहर बनाने का काम करेगा, ये बूथ कमेटी को ट्रेनिंग दी जाएगी, बूथ कमेटी को सिखाया जाएगा और हम लोग आपको सिखा देंगे और आप उनको सिखा सकते हैं। तो आप अपने लेवल पर बूथ कमेटियां तैयार कर लें, ऐसे लोग ढूंढ लें जो बूथ पर आपके लिए काम करने को तैयार हो। आपकी विचारधारा, आप गांव के लिए क्या करना चाहते हैं, आपके थॉट्स, आपके विचार, आपके सपने क्या हैं, उस ग्राम सभा को लेकर के जहां से आप प्रतिनिधित्व करना चाहते हैं, वहां आप ऐसी क्या आदर्श स्थिति दे सकते हैं जो कोई भी विरोधी नहीं दे सकता है, और उसको बार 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 लोगों के दिमाग में पहुंचाना। और ये ये काम बूथ कमेटी कर सकती है, बूथ की टीम कर सकती है। उसको स्टैब्लिश करना आपकी जिम्मेदारी होगी, गाइड हम करेंगे, टीम आपने बनानी है। जब आप फॉर्मल पूरी ट्रेनिंग लेंगे तो उसमें बता दूंगा किस तरह के गुण होने चाहिए। पूरा एक घंटे का टॉपिक है इसका, जिसमें बूथ इंचार्ज के गुणों के बारे में, बूथ कमेटियों के काम के बारे में पूरा आपको डिटेल में सिखाया जाएगा। तो इस तरह से अगर आप ये चार काम करेंगे तो ये आपको राजनीति में ग्राम स्तर की जीतने में, आगे बढ़ने में, टीम बनाने में, लोगों के बीच में आपकी पहचान बनाने में मदद करेंगे। अभी का चुनाव हो, सांसद विधायक का चुनाव हो, या कोई भी चुनाव हो, जिला पंचायत सदस्य, बीडीसी मेंबर, चेयरमैन या मेयर या कॉर्पोरेटर का, लहर का बहुत बड़ा रोल होता है। तो मैं आपको ये बात बता देना चाहता हूं, कोई भी लहर अपने आप नहीं बनती है, लहर आहिस्ता आहिस्ता बनाई जाती है।
अब यदि आपको आज ये पता चल गया कि कोई भी लहर अपने आप नहीं बनती है, आहिस्ता आहिस्ता बनाई जाती है, तो आपको लहर बनाने के तरीके सीखने पड़ेंगे। अब लहर बनाने के लिए क्या करना है? सबसे पहले तो एक सेपरेट टीम बनानी है जो लहर बनाने का काम करेगी, जो आपके बारे में चर्चा करने का काम करेगी। इस टीम में क्या होगा? इस टीम में कम से कम हर बूथ से एक एक व्यक्ति को लिया जाना चाहिए और ये लोग रेगुलरली बूथ पर आपके बारे में चर्चा करने का काम करेंगे। इसमें कुछ लोग छुपा प्रचार करेंगे, कुछ लोग खुलकर के प्रचार करेंगे। छुपा प्रचार करने वालों को अलग अलग तरीके से काम करना होता है। वो जब आप ट्रेनिंग में आएंगे तो मैं आपको गाइड कर दूंगा। और जो खुलकर प्रमोशन करते हैं वो सामने प्रमोशन हो रहा होता है, जैसे हम देखते हैं बैनर, होर्डिंग के रूप में, वीडियोस के रूप में, या सामने जाकर के, या लोगों से बात करके। तो छुपा प्रचार और खुला प्रचार दोनों साथ साथ चलेंगे, जिससे कि आपकी लहर बननी शुरू होगी। और लहर बनाने का काम कम से कम चुनाव से तीन महीना पहले कर देना चाहिए। आहिस्ता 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 आपकी लहर बनेगी। कोई भी लहर एक दिन में बनती नहीं है और एक दिन में किसी की लहर खत्म नहीं होती है। लहर बनाते समय दो चीजों का ध्यान रखना है। पहली चीज, जहां एक ओर आपने अपनी लहर बनानी है, वहीं दूसरी ओर अपने विरोधी की लहर को तोड़ना भी है। जी हां, हमें लहर बनाना, जैसे लहर बनाने के लिए एक टीम तैयार की जाती है, वही टीम दूसरे की लहर को खत्म करने का काम भी करती है। जब हमें पता चल गया कि कोई भी लहर अपने आप नहीं बनती है, हर लहर बनाई जाती है, तो इसी तरह से लहर को तोड़ा भी जा सकता है, समाप्त भी किया जा सकता है। बस हमें वो बेसिक समीकरण या बेसिक प्रिंसिपल जानने हैं कि कैसे सामने वाले की लहर को तोड़ा जाए। अब लहर को तोड़ने के प्रिंसिपल वो क्या है? सबसे पहली चीज तो आपकी ग्राम सभा के स्तर पर डिपेंड करेगा कि उसकी सामने वाले की लहर है कितनी और किस आधार पर लहर है। क्या उसके पैसे के आधार पर लहर है तो तोड़ने का तरीका अलग है। अगर आपकी उसकी लहर जाति के आधार पर है तो तरीका अलग होगा, धर्म के आधार पर लहर है तो अलग होगा, काम के आधार पर लहर है तो अलग होगा। यदि वो व्यक्ति युवा है, उम्र के आधार पर है, महिला है, पुरुष है, आधार क्या है, तो पहले तो आधार चेक करो और जो भी उसका आधार हो उस आधार के विपरीत अपनी टीम को एस्टेब्लिश करना शुरू करो। कैसे कैसे उसके आधार को ध्वस्त किया जा सकता है, उसके आधार को तोड़ा जा सकता है। ऐसे कुछ लोग हो सकते हैं जिनके ऊपर उसका बहुत बड़ा एहसान रहा हो, आर्थिक रूप से मदद की हो, शारीरिक रूप से मदद की हो, कहीं उसके ऊपर एहसान रहे हो, लेकिन ऐसे लोग भी रहे होंगे जो उससे नाराज होंगे, ऐसे लोग भी रहे होंगे जिनके ऊपर उसका नेगेटिव नेगेटिव एहसान होगा या जिसके जिनके साथ गलत किया होगा, उनको आइडेंटिफाई करो और ये लोग उसकी लहर को तोड़ने का काम करेंगे। तो इधर जिन लोगों के साथ आपने अच्छा किया है वो आपकी पॉजिटिव लहर बनाने का काम करें और जिन लोगों के साथ उसने गलत किया है वो उसकी नेगेटिव लहर या उसकी लहर को खत्म करने का काम करें। दूसरी चीज जो मैं अक्सर बहुत सारी वीडियोस में बोलता हूं, पर्चा, चर्चा और खर्चा। राजनीति में इनका बहुत बड़ा योगदान है। इसीलिए इसी तरह ग्राम स्तर के चुनाव में बीडीसी मेंबर के, चेयरमैन के, त्रिस्तरीय पंचायत इलेक्शन में पर्चा, चर्चा और खर्चा तीनों का बहुत बड़ा रोल होता है। तो अब आपने करना क्या है, किसी की राजनीति अगर समाप्त करनी हो तो पहले उसकी चर्चा को खत्म करो, आ, उसकी राजनीति अपने आप समाप्त हो जाएगी। अपने विरोधी की चर्चा को समाप्त करना, और एक इसमें यह ध्यान रखिएगा, जब उसकी चर्चा को समाप्त कर रहे हो, उस चर्चा को समाप्त करते समय उम्मीदवार यानी आप जो चुनाव लड़ रहा है उसका वहाँ होना ज़रूरी नहीं है। कोशिश ये की जाए वो वहाँ ना हो। अब आपने एक टीम, जो आपकी प्रमोशनल टीम है, वो इस पर्चा चर्चा खर्चा के लिए मैनेज करने का काम करेगी। पर्चा मतलब आपका टिकट, आपने नॉमिनेशन भरना, आपका पर्चा ठीक होना चाहिए। अगर पर्चा गलत भरा गया, अच्छा वकील नहीं रखा, थोड़ा बहुत पैसे का लालच कर लिया और पर्चा कैंसिल हो गया तो काम खत्म हो जाएगा। तो नॉमिनेशन सही होना चाहिए, पर्चा चर्चा, चर्चा ठीक होना चाहिए। रेगुलरली आपके बारे में चर्चा हो रही हो। कई जगह हो सकता है आपने कुछ स्कूल कॉलेज में गलत किया हो, हो सकता है पुराने कोई कुकर्म या बुरे कर्म सामने आ जाए, या कुछ ऐसा कर दिया हो, किसी से पैसे की गड़बड़ हो गई हो, या आपकी छवि ऐसी बन गई हो जो आपको लगता है ठीक नहीं है, तो उस पर ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है। चर्चा होने दीजिए, कम से कम चुनाव से तीन महीने पहले तक तो बहुत ज्यादा चर्चा होने दीजिए। जितनी ज्यादा चर्चा होगी उतनी आपकी जीत की संभावना ज्यादा होगी, क्योंकि अक्सर चुनाव में देखा गया है जिसकी चर्चा ज्यादा हो रही होती है, जिसका लोग ज्यादा विरोध कर रहे होते हैं, अक्सर वही चुनाव जीतता है। तो आप अपनी चर्चा करिए। अगर चर्चा नहीं कर पा रहे हैं, कोई इशू नहीं मिल पा रहा है, तो चर्चा पैदा करने के लिए इशू पैदा करिए, ऐसे मुद्दे इकट्ठे करिए जो आपके रणनीतिकार हैं या जिनसे आप सलाह ले रहे हैं या मुझसे भी लेना चाहें तो मैं बताऊँगा कौन कौन से मुद्दों पे आपकी चर्चा शुरू हो सकती है। अब कई लोग क्या कहेंगे, जो तीसरा हमारा विषय भी इस पे बात करनी है, कि हो सकता है मैं तीन महीने पहले काम शुरू कर दूँ, सीट रिजर्व हो जाए, बिल्कुल संभावना है, डिलिमिटेशन आ जाए, जनरल से एससी हो जाए, एससी से जनरल हो जाए, ओबीसी हो जाए, बीसी की हो जाए सीट, महिला हो जाए, तो क्या करना है, तो अपना बैकअप पहले से तैयार रखो। हाँ, जरूरी नहीं होता आप चुनाव लड़ें, आपकी वाइफ चुनाव लड़ सकती है अगर महिला सीट है। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो कोई रिजर्व कैटेगरी आपका मित्र चुनाव लड़ सकता है। यदि आप रिजर्व कैटेगरी से हैं तो कोई जनरल व्यक्ति जो आपकी टीम का हो या जो आपके साथ व्यक्ति हो उसको चुनाव लड़वाया जा सकता है। हमें समीकरण तैयार करने हैं, वो समीकरण जो हमारी फेवर में हो, और तैयारी पहले करनी पड़ेगी। अब कई लोग कहते हैं अगर मान लीजिए मुझे चुनाव नहीं लड़ना, आ, आ, मैं ही लड़ना चाहता हूं और सीट रिजर्व हो गई, महिला रिजर्व है और मेरे घर में कोई महिला नहीं है और चुनाव मुझे लड़ना, मैं क्या करूं? तो कुछ नहीं कर सकते। चुनाव का कानून है, वैसे तो इसमें भी हो सकता है क्योंकि हमारे देश में नामुमकिन कुछ नहीं है। बहुत सारी जगह गलत काम होते हैं, पैसा दे करके भी सीटें चेंज कराई जाती हैं। लेकिन फिर भी अगर आपको ये सब नहीं करना है, नहीं पता है, तो आप ये मान करके चलिए कि जो दो तीन महीने में आपने पैसा लगाया वो पैसा बर्बाद हो गया। और अगर इतना रिस्क नहीं ले सकते हैं तो राजनीति में मत उतरिए, चुनाव में मत उतरिए। मैंने पहले भी कहा है, फिर कह रहा हूँ, अपना घर फूंक कर तमाशा देखने का फील्ड है राजनीति। जी हाँ, अपना घर खुद ही फूकना और खुद ही तमाशा देखना, और ये काम, ये काम हर कोई नहीं कर सकता। ये दिलेर लोगों का काम है, बुज़दिल लोगों का काम नहीं है, डरपोक लोगों का काम नहीं है।
आपको तय करना पड़ेगा कि इतना नुकसान हो सकता है, उसकी तैयारी करके जाइए, बिना उस तैयारी के कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। तो हमें क्या करना है? अपनी टीम को बिल्ड करना है, शेडो कैंपेनिंग तैयार करनी है, टीम बिल्डिंग के साथ साथ अपने, अपनी लहर बनानी है, दूसरे की लहर को तोड़ना है, अपने प्रचार प्रसार के लिए सारे माध्यमों का इस्तेमाल करना है। और चौथी चीज जिसका हमें बहुत ज्यादा ध्यान रखना पड़ेगा, हमारी टीम में कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं होना चाहिए जो नकारात्मक हो, नेगेटिव हो, या जो हमारे को कहीं भी आगे बढ़ने से रोक रहा हो, जो हमारे लिए लायबिलिटी हो। सफल लोग अपने साथ ऐसे लोगों को रखते हैं जो एसेट्स होते हैं, जिनका चुनाव में थोड़ा बहुत भी प्लस योगदान होना चाहिए, ना कि नेगेटिव योगदान। तो ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई करिए। यदि कोई व्यक्ति आपकी टीम में ऐसा है जो नकारात्मक है, कई बार क्या होता है परिवार के लोग ही होते हैं, माता जी हैं, पिताजी हैं, कोई भाई है, कोई दोस्त है, कोई कजन है, अब वो नकारात्मक है। अब क्या करेंगे आप उसे सोचते हैं नहीं यार मेरा सगा है, मैं इसे हटा नहीं सकता हूं, मुझे इसको रखना चाहिए। अब ये नकारात्मकता सब में फैलानी शुरू कर देगा। अरे यार हम तो चुनाव हार जाएँगे, अरे सामने वाला तो दबंग है, सामने वाला तो पैसे वाला है, हमारे पास तो ये नहीं है, हमारे पास तो वो नहीं है, हम कैसे लड़ेंगे, क्या करेंगे, कर पाएँगे कि नहीं कर पाएँगे। दूर रखिए ऐसे लोगों को और उन्हें समझा दीजिए कि सामने वाले के लिए जैसा उम्मीदवार वो है, हम वैसी रणनीति तैयार करेंगे और हम उसे हराएँगे। और मैं आपको बता रहा हूं, हर उम्मीदवार को हराया जा सकता है, हर सीट पर चुनाव जीता जा सकता है, यदि व्यक्ति को खुद अपने ऊपर भरोसा हो कि मैं चुनाव जीत सकता हूं। और आने वाले, आने वाली वीडियोस में पार्ट थर्ड फोर्थ में मैं बात करूँगा, दबंग उम्मीदवार है तो कैसे हराओगे, पैसे वाला उम्मीदवार है तो कैसे हराओगे, बदमाश है तो कैसे हराओगे, सामने वाले के साथ बाहुबल ज्यादा है तो कैसे हराओगे, किसी एक जाति या धर्म का व्यक्ति है उसका वर्चस्व ज्यादा है तो कैसे हराओगे, कैसे उसके समीकरण तोड़ोगे, वो मैं सिखा दूँगा। यहां वीडियो में भी सिखा दूँगा और पूरी ट्रेनिंग लेंगे तो ट्रेनिंग में भी सिखा दूँगा। घबराने की जरूरत नहीं है, बस भरोसा करिए अपने ऊपर, अपने ऊपर भरोसा करिए, उस परमपिता परमात्मा, उस खुदा, उस भगवान, उस वाहेगुरु, उस अल्लाह पर भरोसा करिए कि उसने तुम्हें एक खास काम के लिए इस धरती पर भेजा है और वो चाहता है कि तुम सफल हो जाओ। बाहुबली है, दबंग है, बहुत ज्यादा बदमाश है, अब आप सीधे सच्चे हैं तो क्या हो, कैसे लड़ा जाए, क्या इस चुनाव को लड़ना चाहिए ग्राम सभा में या नहीं लड़ना चाहिए, या हमें जैसा पहली वीडियो में बताया कि ग्राम सभा को चेंज कर लेना चाहिए। मेरी रिकमेंडेशन ये रहेगी कि आप अपनी स्थिति को बेहतर जानते हैं मुझसे भी ज्यादा। अपनी स्थिति देखिए, क्या आप हर तरह से उस बाहुबली के सामने टिकने के लिए तैयार हैं? टिक पाएँगे कि नहीं टिक पाएँगे, जीतेंगे नहीं जीतेंगे भूल जाइए, टिक पाएँगे कि नहीं? कहीं ऐसा तो नहीं आपको डर लग रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं आप घबरा रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं है उसका दबाव इतना ज्यादा पड़ जाए कि आप अपने आप को मानसिक रूप से संभाल ही ना पाए। और यदि ऐसी स्थिति है तो रिकमेंड करूँगा कि आप चुनाव मत लड़िए, किसी और को लड़ाइए। लेकिन अगर आप कहते हैं नहीं मैं मानसिक रूप से मजबूत हूँ, मैं घबरा नहीं रहा हूँ, मैं डर नहीं रहा हूँ, मुझे तो सिर्फ रणनीति चाहिए उसे हराने की, हाँ तो मैं आपको रणनीति दे रहा हूँ। सबसे पहला स्टेप यही है कि आपने घबराना नहीं है, डरना नहीं है।
और मैं आपको राज की बात बता रहा हूँ, जो बाहुबली अपने आप को कहते हैं, जो फ़ेमस होते हैं, जिन्हें बदमाश कहा जाता है, ज़्यादातर लोग डरपोक होते हैं। और उनके लिए सबसे बड़ी सजा यही होती है कि आप उसके सामने टिके हुए आप डर नहीं रहे हैं। लेकिन फिर भी आप भी इंसान हैं, आपको अपनी सेफ्टी सिक्योरिटी का भी ध्यान रखना पड़ेगा। अपने साथ ऐसी टीम तैयार करिए, दो चार पाँच लोगों की जो आपकी सेफ्टी सिक्योरिटी का ध्यान रखें हर जगह हर जगह, हर समय पर। क्योंकि ऐसे लोग बदमाश भी रखते हैं, वो किसी को भेज भी सकते हैं, वो कुछ गलत करा भी सकते हैं। और सारी सब कुछ किससे? आपसे ही तो है। यदि आप ही नहीं सेफ़ होंगे तो फिर क्या होगा? दूसरी चीज़, ऐसे बाहुबली व्यक्ति के सामने आपको भी थोड़ी अपनी छवि दबंग की बनानी चाहिए या दिखानी चाहिए। आचार्य चाणक्य कहते हैं, यदि आप जहरीले सांप नहीं भी हैं तो भी फुंकार ऐसी मारिए कि सामने वाले को लगे कि जहर है। और राजनीति में जाओ तो इतने सीधे मत बनना, वरना जंगल में जाकर देखो, सीधे पेड़ सबसे पहले काटे जाते हैं। टेढ़े तो पेड़ों को भी छोड़ देते हैं तो इंसान से कौन पंगा लेगा? तो अपनी छवि थोड़ी सी ऐसी बनाइए। और उसमें क्या करना है, आपकी जो टीम बनेगी, promotional team, social media team या बाकी टीमें, वो टीमें आहिस्ता आहिस्ता आपकी छवि का निर्माण करेंगी। और तभी मैंने पहले भी कहा था पिछली वीडियो में कि आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी देख करके ही मैं तय कर सकता हूँ कि वहाँ आपकी छवि कैसी बनानी है। जहाँ पर सामने वाला बाहुबली है तो थोड़ी सी दबंग की छवि आपकी भी बनाएँगे, जहाँ सामने वाला पैसा तो पैसे वाला तो थोड़ी सी छवि आपकी भी ऐसी बनाएँगे, जहाँ सामने वाला शरीफ इंसान है तो आपकी भी छवि ऐसी बनाएँगे। अब ये छवि आप कहेंगे क्या बनाई जा सकती है? बिल्कुल बनाई जा सकती है। किसी भी छवि को बनाने या बिगाड़ने में हमारी बहुत सारी टीमें होती हैं जो काम करती हैं और हमारे बहुत सारे बिहेवियर होते हैं जो काम करते हैं। बट कहाँ कौन सा बिहेवियर इस्तेमाल करना है, डायरेक्ट टक्कर नहीं लेनी है। ऐसा ना हो कि सीधा भिड़ जाओ। अब साइकिल की टक्कर ट्रक से करा दोगे तो क्या होगा? नुकसान साइकिल का ही होगा, ट्रक का कुछ नहीं बिगड़ेगा। तो कई बार लोग क्या कहते हैं, सीधा भिड़ जाते हैं। अभी हम दो चार पाँच लोग ले जगह जाते हैं और उसको पीट देते हैं, उसके खास बंदों को पीट देते हैं, भाई वो गोली मार देगा, बात खत्म हो गई ना। ऐसा नुकसान नहीं करना, सुसाइडल स्टेप नहीं लेने। हमें क्या करना है, उसकी छवि है, छवि को ही तोड़ना है। जी हाँ, जब कोई व्यक्ति दबंग छवि वाला हो तो उसको नहीं हराना, उसकी छवि को समाप्त करो, वो अपने आप समाप्त होगा। उसका जो डर है, उसकी जो दहशत है, उसको खत्म करना होता है। हमें उस व्यक्ति को खत्म नहीं करना होता है। उसका डर, उसका डर या दहशत जो दबंग गई है, वो वो हटनी चाहिए। और थोड़ा सा आपको भी बोल्ड बनना पड़ेगा। है, पिक्चर का हीरो होता है, आप कोई बूढ़ा सा, कमजोर सा, बीमार सा आदमी पिक्चर का हीरो हो, आपको पसंद आएगी क्या वो पिक्चर? आपको क्या वो हीरो पसंद आएगा? नहीं आएगा भाई। तो जनता भी अपना नायक थोड़ा दिलेर चाहती है, थोड़ा दबंग चाहती है, या कम से कम ऐसा चाहती है कि जो सामने खड़े हो सके, टक्कर दे सके। ऐसा नहीं चाहती है कि जो आ, सामने आ, कोई आया और वो उसने अपना छवि को तोड़ना होता है, और छवि को तोड़ने के बाद हम हम उसके सामने टिक सकते हैं। कैसे छवि को तोड़ना है, कैसे आपने अपनी छवि को उससे बड़ा बनाना है, एक लाइन जो बनी हुई है उससे बड़ी लाइन कैसे खींचनी है, वो वो आपको गाइड कर दूँगा सिचुएशन के हिसाब से। पहले अपने लेवल पर करिए, अगर ना तोड़ पा रहे हो छवि को, कोई दिक्कत आ रही हो तो मुझसे बात करिएगा, उसमें मैं ट्रेनिंग में हेल्प कर दूँगा, सिखा भी दूँगा आपको, वन टू वन भी गाइड कर दूँगा।
दूसरा टॉपिक जिस पे आपको ध्यान रखना चाहिए चुनाव जीतने के लिए, ग्राम स्तर पर क्या करना है, हमें फंड रेज करना है। देखिए, वैसे तो हर चुनाव में फंड का अपना रोल होता है, लेकिन ग्राम स्तर पर रोल थोड़ा सा ज्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि सब एक दूसरे को जानते होते हैं और एक एक वोट महत्वपूर्ण है। हार जीत कई बार दो दो तीन तीन चार चार पांच पांच वोट से हो रही होती है। तो यानी कि ऐसे समय में यदि हार जीत का अंतर इतना कम है तो हमें उस अंतर को कैसे पाटना है, कैसे अपनी फेवर में ज्यादा से ज्यादा वोट करने हैं, उसमें एक बहुत बड़ा रोल फंड रेजिंग या क्राउड फंडिंग का होता है। क्यों? क्योंकि जो व्यक्ति आपके ऊपर दस रुपए का दाव खेल देगा वो आपको अपना वोट जरूर देगा। जो व्यक्ति सौ रुपए का दाव खेलेगा उसके घर का वोट मिलेगा, और यदि कोई व्यक्ति हजार रुपए का दाव खेलेगा तो देखिएगा वो अपने दो चार पांच दस जानने वालों का वोट दिलवाएगा। अब सवाल यह है कि वो आप पर दाव कैसे खेले, क्यों खेले, उसके लिए आप ऐसा क्या कर रहे हैं कि वो आप पर दाव खेलने के लिए तैयार हो जाए, उसके लिए आपको अपनी टीम को बिल्ड करना है। जैसे मैं फंड रेजिंग ट्रेनिंग में सिखाता भी हूं, जो लोग आप में से लेंगे उन्हें भी सिखाऊंगा। फंड रेजिंग में आपको खुद नहीं करना होता और खुद पैसा तो बिल्कुल भी नहीं मांगना है। हमें, हमें पैसा किस लिए चाहिए? हमें सामान के लिए तो पैसा चाहिए, तो हम संसाधन मांगेंगे, चीजें मांगेंगे, हमने पैसा नहीं मांगना। और जब आप पैसा मांगते हैं इससे आपकी छवि खराब होती है, और जब आप संसाधन मांगते हैं इससे आपकी छवि अच्छी होती है। तो हमें अपनी छवि का ध्यान रखना है। वोट भी चाहिए हमें, उसे खाली पैसा नहीं चाहिए। मान लीजिए आपकी छवि खराब हो गई और किसी ने आपको वोट दे भी दिया तो क्या होगा? तो नुकसान हो जाएगा आपका। पैसा दे भी दिया तो वोट नहीं देगा ना। तो छवि का ध्यान रखिए कि आपका वोट भी चाहिए आपको, उसका पैसा ही नहीं चाहिए। पैसा दे दिया और वोट नहीं दिया तो नुकसान ज्यादा है। भले वो पैसा ना दे और वोट दे दे, वो हमारा फायदे की चीज है। तो हमें अपना फंड रेजिंग के लिए पैरेलल टीम बनानी है, टीम को ट्रेन करना। और ग्राम सभा हो या विधानसभा हो या कोई भी चुनाव हो, आपको जरूरी नहीं होता कि जहां आप चुनाव लड़ रहे हैं वहीं से फंड चाहिए। फंड ऑल ओवर वर्ल्ड कहीं से भी मिले। तो हमें क्या करना है, फंड रेजिंग टीम को ट्रेन करना है और फिर जिनसे फंड लेना है उन तक अपनी बात को, अपने मैसेज को, संदेश को सही तरह से पहुंचाना है। अपने लेवल पर आप जितना पहुंचा सकते हैं, आपके रिलेटिव्स होंगे, फ्रेंड्स होंगे, नून लोग होंगे, आपके जानने वाले होंगे, जिनके ऊपर आपके एहसान होंगे वो लोग होंगे, जहां आपने नौकरी या बिजनेस किया होगा वहां के लोग होंगे, जहां जिन लोगों ने आपके यहां पर काम किया होगा या जो जुड़े होंगे वो लोग होंगे, आपके रिलेटिव्स होंगे, दूर दराज के लोग होंगे, उन सबसे बात करिए। और उन सबसे बात करने के बाद कैसे बात करनी है, किस तरह से बात करनी है, जैसे मैंने बता दिया पैसा नहीं मांगना। अब सवाल आएगा क्या क्या मांगना है, तो वो आप अपने दिमाग से लगाइए क्या क्या मांगा जा सकता है, कैसे मांगा जा सकता है, और नाराज भी नहीं करना है किसी को। और ज्यादातर लोग जो ग्राम सभा का चुनाव लड़े या विधानसभा का लड़े, जब वो फंड रेज करके चुनाव लड़ते हैं, जब वो अपना पैसा ना लगा के दूसरों का पैसा लगा रहे होते हैं, तो उससे उनकी जीत की संभावना भी अधिक होती है और उनके पास एक बफर होता है, एक स्टॉक होता है, एक बैकअप होता है, ताकि अगर सामने वाला ज्यादा पैसा खर्च भी कर रहा है तो भी आप चुनाव जीत जाएं।
तीसरी चीज, जाति धर्म के समीकरण। जी हां, हमारे विडंबना, बदकिस्मती हमारे देश की यह है, खासकर से ग्राम स्तर पर बिना जाति धर्म के कोई चुनाव हो ही नहीं रहा। और पूरा गांव, कई बार तो पूरा गांव बढ़ जाता है जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर। तो उस समय पर हमें क्या करना है, हमें दूसरी जाति धर्म के लोगों में सेंधमारी करनी है। लेकिन ये करते समय भी ये ध्यान रखना होता है, ये काम उम्मीदवार ना करे, क्योंकि अगर उम्मीदवार ने ये काम किया तो कई बार ऐसा होता है कि जो अपनी जाति धर्म के लोग होते हैं वही छूट जाते हैं, वही नाराज हो जाते हैं। अब आप कहेंगे सर एक तरफ तो आप ये कह रहे हैं कि हमें सामने वाले के दूसरे जाति धर्म के लोगों में सेंधमारी करनी है, उनके वोट लेने हैं, और दूसरी तरफ आप कह रहे हैं उम्मीदवार ने नहीं करना। हाँ, उम्मीदवार तो दूल्हा है। शादी में दूल्हा क्या करता है? दूल्हे का काम होता है घोड़ी पर चढ़ना, फेरे करना, बारात में जाना, बाकी काम सारे घर वाले करते हैं। तो हमें क्या करना है, हमें इस काम के लिए भी अपनी बारात या घर वालों का तैयारी करनी है। वो घर वाले जो इस काम में आपका सहयोग करेंगे, आपका साथ देंगे, वो बताएंगे आपके बारे में दूसरी जाति धर्म के लोगों को, वो अपने नोन लोगों को, हर जाति धर्म में कोई ना कोई नोन लोग होते हैं। अच्छा, हर जाति धर्म के लोग संगठित नहीं होते हैं, उनमें भी आप, आपस में गुटबाजी हो रही होती है, तो उस गुटबाजी को तोड़ने की कोशिश करिए। उस गुट को देखिए जो गुट अपनी जाति धर्म के लोगों से नाराज है या खुश नहीं है। तो इस तरह से उनके वोटों को लिया जा सकता है। और भी कई समीकरण है, उनकी जाति धर्म में कैसे पेनिट्रेट कराया जाए आपको या आपके टीम के लोगों को, वो पेनिट्रेट होने के बाद किस तरह से बात रखनी है, क्योंकि बात रखने का तरीका बहुत महत्वपूर्ण होता है। अगर आप सीधा वोट मांगने जाएंगे, सीधा बोलेंगे कि हमें वोट दे दीजिए, तो शायद वोट नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप अलग ढंग से अपनी बात रखेंगे और इस ढंग से रखेंगे कि लोगों के दिलों को आपकी बात छू जाएगी, तो डेफिनेटली वो लोग आपको वोट भी करेंगे, सपोर्ट भी करेंगे, उनका साथ भी मिलेगा आपको। लड़ने जा रहे होते हैं, आपकी अपनी छवि, आपकी अपनी इमेज बहुत महत्वपूर्ण होती है। तो हमें इमेज बिल्डिंग पर काम करना होगा। कोई भी युद्ध, कोई भी लड़ाई सबसे पहले यहां जीती जाती है। यदि आपने अपने दिमाग में लड़ाई को जीत लिया तो आप फील्ड में लड़ाई को जीत लेंगे। तो हमें क्या करना है, हमें अपनी इमेज को तैयार करना है, मानसिक रूप से अपने आप को भी तैयार करना है और दूसरों की नजरों में वो इमेज बनानी है कि व्यक्ति ग्राम प्रधान बन सकता है। लोग लोग आपको वोट क्यों करें? आपको ऐसा माहौल तैयार करना पड़ेगा, लोग आपके साथ कनेक्ट होने चाहिए, आपको लोग चुनाव से पहले ही ग्राम प्रधान के रूप में स्वीकार करने चाहिए और इसके लिए आपको रणनीति बनानी पड़ेगी, उन रणनीतियों पर काम करना पड़ेगा जो रणनीति ऐसी है जिससे कि लोगों की नजरों में आपकी इमेज ग्राम प्रधान की बन सकती है। और केवल ग्राम प्रधान की नहीं, एक सफल व्यक्तित्व की आपकी इमेज को तैयार करना होगा। आपकी इमेज बिल्डिंग इस तरह की होगी। और इस इमेज बिल्डिंग में क्या-क्या चीजों पर ध्यान रखना होता है, इसमें आपका कम्युनिकेशन मैटर करेगा, इसमें आपकी नॉलेज मैटर करेगी, इसमें आपकी पर्सनैलिटी मैटर करेगी, इसमें आपके वो विचार, वो विजन मैटर करेगा जो आपका अपनी ग्राम सभा को लेकर के है।
कैसा विजन होना चाहिए, किस तरह से कौन से मुद्दे रखे जाए। कई बार क्या होता है, कई बार हम लोग ऐसा वादा कर देते हैं जो वादा हम पूरा कर ही नहीं सकते हैं, और कल को जब हम जीत जाते हैं तो लोग हमारे पीछे पड़ जाते हैं और हमें बाद में एहसास होता है कि हमने तो गलत बोल दिया था, तो अगली बार के लिए आपकी संभावनाएँ पूरी तरह से समाप्त हो जाती हैं। तो ऐसा नहीं है कि हमें एक बार राजनीति में आ गए, चुनाव जीता और बस चले गए, नहीं, हमें राजनीति में आना है, चुनाव जीतना है और कुछ ऐसा करके जाना है सकारात्मक कि लोग इंतजार करें, लोग हमें बुलाएँ, लोग हमसे जुड़ना चाहें, लोग हमें अप्रिशिएट करें कि वाकई एक व्यक्ति को अपॉर्चुनिटी मिली और उसने उस अपॉर्चुनिटी का सही उपयोग किया, उसने वाकई गाँव को तरक्की के रास्ते पर लेकर के आया, उसने वाकई वो जो कहा वो करके दिखाया। और ये ये इमेज बिल्डिंग के लिए आपको मैंने जो जो पैरामीटर बताए इन सब पर काम करना पड़ेगा और एक साथ काम करना पड़ेगा। तो पैरेलली जब हम लोग आपको ट्रेन करेंगे तो पैरेलली आप, आपके अपने क्षेत्र में भी काम हो रहा होगा, आप लोगों की मानसिक स्थिति पर भी काम कर रहे होंगे और आप अपने अपने ऊपर भी काम कर रहे होंगे। एक और चीज जिसका आपको ध्यान रखना होता है, जो हमें मदद करती है चुनाव जीतने में, जब भी चुनाव लड़ा जाता है, चुनाव लड़ते समय हमें यह ध्यान रखना होता है कि सामने जो हमारे जितने भी उम्मीदवार हैं उनमें से कितने उम्मीदवारों को बिठाया जा सकता है, तोड़ा जा सकता है या किसी ऐसे डमी को खड़ा किया जा सकता है जो सामने वालों के वोट तोड़ दे। अमूमन किसी भी ग्राम सभा में अगर दो ढाई हजार तीन हजार वोट हैं तो कम से कम तीन चार उम्मीदवार सीरियस होते हैं, बाकी नॉन सीरियस उम्मीदवार होते हैं। अब ये देखो कि जो नॉन सीरियस उम्मीदवार है उसमें से किस उम्मीदवार को बिठाया जा सकता है, कौन सा ऐसा व्यक्ति है जिसके बैठने पर आपको लाभ होगा। और सब करते हैं, कुछ छुपकर करता है, कुछ बताकर करते हैं। अच्छा, कुछ लोग सोचते हैं नहीं नहीं मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, अरे पचास वोट ले जाएगा तो ले जाएगा। बात पचास वोट ले जाने या ले, ना ले जाने की नहीं है, बात यह है कि वो कितने वोटर को इन्फ्लुएंस करेगा कि आपको वोट ना करें वो। क्योंकि अगर पचास वोट लोगों को वो इन्फ्लुएंस कर पाया कि वो उसे वोट कर दें, तो इसका मतलब शायद 500 या हजार लोगों को ये इन्फ्लुएंस भी वो कर पाया होगा कि वो आपको वोट ना करके किसी और को वोट करें। और अगर वो व्यक्ति बैठ जाएगा और वो पचास वोट आपको मिल जाए, और हो सकता है कुछ लोगों को वो इन्फ्लुएंस करने से आ, हमारी फेवर में इन्फ्लुएंस कर दे या हमारे खिलाफ इन्फ्लुएंस ना कर पाए, क्योंकि अगर वो हमारा सपोर्ट में है तो अब वो क्यों बैठेगा, तो हमें उसकी दुखती रग को पकड़ना पड़ेगा। तो जो लोग चुनाव लड़ने के इच्छुक हैं उनसे बात करने की कोशिश की जाती है इसमें। अच्छा, इसमें उम्मीदवार नहीं करता है, उम्मीदवार के खास लोग भी नहीं करते हैं, इसके लिए एक अलग से टीम बनाई जाती है, जो हम जैसे लोग रणनीतिकार हैं वो लोग बात करते हैं और हमारी टीम के लोग उनसे बात करते हैं एक जर्नल के रूप में, आपकी जीतने की संभावना कितनी है, आपकी तैयारी क्या है, इस तरह से जैसे हम एक सर्विस प्रोवाइडर हैं, जानने की कोशिश कर रहे हैं, और जब हम लोग उनसे जानकारी लेते हैं प्रोफेशनली तो फिर उनको हम बताते हैं, सही सलाह देते हैं कि देखो आपकी जीत की संभावना नहीं है और आपका उद्देश्य अगर चुनाव लड़ने का यह है कि आपका प्रचार प्रसार हो, लोग आपको जान लें, तो उसके और भी तरीके हैं और हैं और भी तरीके हैं।
तो हर बार व्यक्ति, जब आपको लगता है कि व्यक्ति बैठ गया किसी के कहने से, तो हर बार पैसा दे करके नहीं बैठाया जाता है, बैठाने के भी बहुत सारे तरीके होते हैं। अच्छा, ये काम भी हर जगह नहीं करना होता। यदि मान लीजिए आपके सामने ऐसे उम्मीदवार हैं जो आपकी बजाय आपके विरोधी के वोट काटेंगे, तो ऐसे उम्मीदवारों को खड़े रखने के लिए भी सपोर्ट किया जाता है। वही टीम जो जिसमें आप नहीं होंगे, आपके खास लोग नहीं होंगे, वही टीम के लोग जाकर के उनको समझाएंगे कि आपको खड़े रहने में क्या लाभ होने वाला है। और कई बार ऐसे लोगों को उकसाया भी जाता है जो वर्तमान प्रधान के साथ हों या विरोधी के साथ हों, जिनका हमें लग रहा है कि वो नाराज हैं या उनकी नाराजगी का लाभ हमें मिल सकता है, तो नाराजगी का दोहन किया जाता है, उसको तैयार किया जाता है, उसको समझाया जाता है। कई बार उसके ऊपर दाव भी खेला जाता है। अगर मान लीजिए आपने अपने पूरे चुनाव में पचास हजार रुपये उस व्यक्ति पर खर्च कर दिए और उसने पचास वोट भी सामने वाले के तोड़ दिए, सौ वोट भी तोड़ दिए, तो ये इतना बड़ा इतना बड़ा प्लस पॉइंट होगा आपको कि हार जीत हो जाती है। कई बार दस बीस वोट से हार जीत हो रही होती है ग्राम सभा में, वहां पर जहां दस बीस वोट से हार जीत होगी तो वहां पचास सौ वोट तो डबल, अगर सौ वोट तो टूट गए तो आपने डबल लॉस कर दिया उसका, तो क्योंकि आपका लीड मेंटेन है और उसका लीड टूट रहा है। तो वो जो व्यक्ति खड़ा करना है उसमें क्या गुण होने चाहिए, उसे उसमें क्या क्या देखना है, उसको कैसे मोटिवेट करना है, उसको क्या क्या समर्थन सपोर्ट करना है, ये भी ध्यान रखना है कि कहीं वो हमारी टेरिटरी में एंटर ना कर जाए, हमारा लॉस ना हो जाए उसको खड़ा करने से। तो कहाँ व्यक्तियों को बिठाना है, कहाँ विरोधियों को खड़ा करना है, कहाँ सामने वाले के वोटों का ध्रुवीकरण को तोड़ना है, कहाँ अपने वोटों का ध्रुवीकरण करना है, इन सारी रणनीतियों का भी इस्तेमाल किया जाता है। और वो जैसे मैंने कहा हर ग्राम सभा पर अलग अलग होता है, तो आपकी ग्राम सभा की स्थिति कैसी है उसे देख करके तय होगा कि वहां पर हमें किसी को खड़ा करना जरूरी है, जो खड़े हुए उनको बिठाना जरूरी है, या नहीं खड़ा करना है, ना ही बिठाना है, स्थिति हमारे फेवर में बिना उसके भी जा सकती है। ये चीज जिसको हम लोग का ध्यान रखना चाहिए अगर आपको चुनाव जीतना है तो, और इसमें मदद हम लोग करेंगे, हमारी टीम आपकी मदद करेगी जब आप ट्रेनिंग लेंगे तो। एक और चीज जिसका आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखना होगा यदि चुनाव जीतना है तो, जैसे मैंने कहा चुनाव जीतने से पहले, फील्ड में जीतने से पहले दिमाग में जीता जाता है, तो सामने वाले के दिमाग पर अटैक करना। अब दो तरीके से अटैक होगा, एक तो सामने वाले के दिमाग को रीड करना कि उसके दिमाग में क्या चल रहा है, और दूसरा उसकी रणनीतियों को उसको एहसास कराना कि उसकी रणनीतियां सफल होने वाली नहीं है। इसके लिए क्या करना पड़ता है, इसके लिए जब आप ट्रेनिंग लेंगे तो आपके लिए बैक एंड पर एक टीम तैयार की जाएगी। वो टीम अभी मैं खुलकर तो नहीं बता सकता टीम कैसी होती है, कौन लोग होते हैं, बट वो आपके एरिया के ही लोगों को रखा जाएगा, लेकिन वो फ्रंट पर नहीं आएंगे। इसको शेडो कैंपेनिंग बोलते हैं, जो छुप करके काम करेंगे और ये कहीं पर भी ना बैनर लगाएंगे, ना आपका पोस्टर लगाएंगे, ना आपके चुनाव चिन्ह के बारे में बात करेंगे, ये चुपचाप वोट डालकर आ जाएंगे आपके फेवर में चुनाव वाले दिन। लेकिन चुनाव से पहले कम से कम एक डेढ़ महीना पहले इस टीम को ट्रेन किया जाएगा जो साइकोलॉजिकल वॉर जोन तैयार करेगी, साइकोलॉजिकल वॉर रूम को मेंटेन करने का काम करेगी। इस साइकोलॉजिकल वॉर रूम में क्या होता है, सामने वाले की साइकोलॉजी को बार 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 हिट किया जाता है, बार बार उसको एहसास कराया जाता है कि वो चुनाव हार सकता है, या उसके ऐसे लोग जो उसके खास होते हैं उन खास लोगों के बारे में उसके दिमाग में कुछ बीज बोए जाते हैं।
अब किसी भी व्यक्ति को हराना सबसे ज्यादा आसान तब हो जाता है जब उसके अंदर डर आ जाए। उस डर को पैदा करना यह उस टीम का काम होगा और चुनाव तक, वोटिंग तक उस डर को मेंटेन रखना यह उस टीम का काम होगा। और मैंने बड़े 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 बाहुबलियों को, बड़े बड़े दबंग को, बड़े बड़े पैसे वालों को जब इस तरह की रणनीति का इस्तेमाल उनके खिलाफ किया जाता है तो उनको हारते हुए देखा है, उनको गिरते हुए देखा है। कई बार साधारण लोगों को तो पता भी नहीं चलता, वो लोग सिर्फ यही चर्चा कर रहे होते हैं, अरे वो व्यक्ति हार गया, अरे वो उसके खानदान के लोग तो पिछले दस बार से चुनाव जीतते आ रहे थे, उसके तो बाप दादाओं का नाम चलता था, उसके तो टीम में इतने लोग थे, उसका तो इतना लोगों पे एहसान था, ऐसा व्यक्ति चुनाव हार गया। जी हां, हर व्यक्ति को चुनाव हराया जा सकता है यदि आपकी रणनीति मजबूत हो। अगर अगर आप मजबूत रणनीति बना पाए तो सामने विरोधी, मजबूत से मजबूत विरोधी को भी आप अच्छी तरह से परास्त कर सकते हैं, हरा सकते हैं। बस सारा फोकस आपका अच्छी रणनीति बनाने पर होना चाहिए, मजबूत पकड़ पर होना चाहिए और अपने अपने क्षेत्र, अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में, अपने ग्राम सभा में अपनी छवि इस तरह की तैयार करने पर होना चाहिए जिससे कि आप चुनाव जीत जाएं। आप अपने स्तर पर मेहनत करिए, अपनी टीम को तैयार करिए, जो मैंने बातें बताई इस वीडियो में उनको इंप्लीमेंट करिए और अपनी पूरी टीम को लगा दीजिए इन कामों पर। अगर हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर कहीं भी कोई दिक्कत आए तो मेरी मदद ले लीजिए। के लिए एक और चीज जिसका आपको बहुत ख्याल रखना है और जिसको आपको तैयार करना है वो है आपके साथ चलने वाले लोग और आपके अपने वफादार लोगों को ये काम देना कि उनको आइडेंटिफाई करें जो आपके उतने वफादार नहीं हैं, जिनका फेस वैल्यू उतनी नहीं है। कई लोग ऐसे आपके साथ चलने वाले होते हैं, आपकी टीम में होते हैं, जिनके साथ रखने से आपको नुकसान हो रहा होता है। तो आपको ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा जो साथ रख करके आपका नुकसान कर देंगे। ऐसे लोगों को साथ रखने से बेहतर है ऐसे लोगों को साथ ना रखा जाए। अब मान लीजिए सिचुएशन ऐसी है, कोई व्यक्ति ऐसा है जिसके लिए जो व्यक्ति बहुत महत्वपूर्ण है, जिसे साथ रखना चाहिए आपको, लेकिन उसकी छवि ऐसी है गांव में या लोगों की नजरों में कि ये व्यक्ति बदमाश है या बेईमान है या इसने हमारे साथ गलत किया हुआ है, लड़ाई झगड़ा किया हुआ है और बहुत सारे लोगों के साथ उसकी संबंध खराब भी है। तो ऐसे व्यक्ति को साथ भी रखना जरूरी है और सामने रखना जरूरी भी नहीं है। तो हमें क्या करना है, हमें साथ और सामने के अंतर को फर्क को समझना पड़ेगा और अपनी टीम में जो लोग खास हैं उन्हें इस काम की जिम्मेदारी देनी होगी कि ये व्यक्ति हमारे साथ तो रहेगा लेकिन सामने नहीं होना चाहिए, कम से कम मंच पर नहीं होना चाहिए, जहां सभा हो रही है वहां नहीं होना चाहिए, आपके साथ नहीं होना चाहिए। बैकएंड पर वो जो करना चाहे करे, प्रचार प्रसार करना चाहे करे, लेकिन उसको भी ये समझाया जाए कि वो ग्राम सभा में ज्यादा इन्वॉल्व ना हो, काम में इन्वॉल्व ना हो और कम से कम उन उन लोगों के साथ कोई बहसबाजी ना करे। अपनी टीम के, कोर टीम के लोगों को भी ये समझाना पड़ेगा कि वो लोग अपने आप को इस तरह से मेंटली प्रिपेयर करें कि अगर कोई ऐसी स्थिति आ जाती है तो किसी व्यक्ति को हटाया जा सकता है, अगर कोई विद्रोह करता है या कोई हमारे खिलाफ बोलने लगता है तो उसको कैसे टैकल करना है।
और कई कई उम्मीदवार तो ऐसे होते हैं जिन्हें पता ही नहीं होता कोर टीम भी कोई होती है, तो वो कोर टीम ही तैयार नहीं करते हैं। तो हमें अपनी, जैसे मैंने कहा, नौ टीमों की जरूरत होती है, तो उसमें सबसे महत्वपूर्ण टीम कोर टीम ही है। इस कोर टीम में छह सात लोग ऐसे रखे जाते हैं जो बिल्कुल खास हों और जो रणनीति बनाने का काम करें और रणनीति को इंप्लीमेंट करवाने की जिम्मेदारी होनी चाहिए उनके ऊपर। तो हमें क्या करना है, हमें एक कोर कमेटी तैयार करनी है और उस कोर कमेटी में ऐसे लोगों को रखना है जो जिम्मेदारी ले सकते हो और फिर उनको जिम्मेदारी दे करके क्रॉस चेकिंग मैकेनिज्म को डेवलप करना है। ये क्रॉस चेकिंग मैकेनिज्म क्या होता है, इसमें जनरली हम लोग थर्ड पार्टी को इन्वॉल्व करते हैं जो क्रॉस चेकिंग का काम करती है कि जो काम कहा गया वो हुआ कि नहीं हुआ। जैसे हम कह रहे हैं प्रमोशन वैसा चल रहा है कि नहीं चल रहा है, जो चीज हम कह रहे हैं उसका वो रिस्पॉन्स आ रहा है कि नहीं आ रहा है, पदयात्राएं जैसे हम कह रहे थे वैसे हो रही है कि नहीं हो रही है, नुक्कड़ सभाओं पर जो मुद्दे रखे गए थे वो हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, वो नुक्कड़ नाटक की टीम, वो प्रमोशन की टीम, वो सोशल मीडिया टीम, वो ऑफलाइन ऑनलाइन प्रमोशन, सारी चीजों को स्ट्रीमलाइन करके एक जगह रखना और उस क्रॉस चेकिंग मैकेनिज्म के द्वारा ये चेक करना कि जितना कहा गया उतना हुआ या नहीं हुआ, उसका वो रिजल्ट आया कि नहीं आया जो हम चाहते थे, और अपनी रणनीतियों में समय समय पर बदलाव करना। तो हमें क्रॉस चेकिंग मैकेनिज्म को डेवलप करना होगा, अपनी टीम में ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई करना होगा जिनकी फेस वैल्यू ज्यादा अच्छी नहीं है या जिनकी फेस वैल्यू खराब है, और उन्हें कोर कमेटी में ना रख करके कोर कमेटी की टीम के लोग उनको सामने ना करें, साथ रखें। अब सामने ना रखें और साथ रखें में बहुत सारे इश्यूज आएंगे, तो वो जब आएंगे तो मैं गाइड कर दूंगा आपको कि जब मैं कहता हूं कि सामने ना रखें साथ रखें तो किस तरह से हैंडल करना है इसको, क्योंकि ये इतना आसान नहीं होने वाला है। इसमें आपको मेरी मदद की जरूरत पड़ेगी या किसी एक्सपर्ट की मदद की जरूरत पड़ेगी। एक और चीज जिस जो आपको चुनाव जीतने में मदद कर सकती है, आपके उन लोगों के साथ पर्सनल रिलेशन जो शायद आपको वोट तो ना करे लेकिन आपके सपोर्टर बनने को तैयार हो जाए और वो वोट डलवा दें। जी हाँ, ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जिनका गांव में वोट ही नहीं है। अब वो आपके वेल विशर हैं, वो आपको पसंद करते हैं, वो आपका साथ देना चाहते हैं, लेकिन मजबूरी उनके साथ ये है उनका वोट आपके गांव में नहीं है, आपकी ग्राम सभा में नहीं है। अब वो क्या करें, वो वोट तो नहीं दे सकते आपको, लेकिन वो इन्फ्लुएंस करके वोट डलवा सकते हैं। तो अपने ऐसे वेल विशर्स की टीम तैयार करिए। वो हो सकता है अड़ोस पड़ोस के गांव की हो, हो सकता है वो कोई ऐसा व्यक्ति हो जिसकी उम्र अभी पंद्रह साल ही है, कोई युवा है, बच्चा है, लेकिन उसका इन्फ्लुएंस है। अच्छा, कोई ऐसा टीचर है आपके गांव में जो दूसरे गांव में रहता है, उसका वोट आपके गांव में नहीं है, लेकिन उसका इन्फ्लुएंस बहुत ज्यादा आपके गांव में। कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको ला करके आपके गांव में आ, उसकी छवि के कारण आपकी छवि में इजाफा हो सकता है और उसके कह देने से आपके साथ लोग जुड़ सकते हैं। कोई ऐसा व्यक्ति हो सकता है, जैसे मैंने पहले भी कहा कि हम आइडेंटिफाई करते हैं कोई जो सैनिक हो, आ, कोई डॉक्टर रहा हो, कोई आपके गांव का कोई ऑफिसर रहा हो, कोई बड़े पद पर रहा हो, उन व्यक्तियों के साथ आपके संबंध अच्छे हों, वो भी गांव में नहीं है और उनका वोट भी गांव से कट चुका है, लेकिन वो गांव के से जुड़े रहे हैं, वो शहर में रह रहे हैं, कहीं और रह रहे हैं, उनको उनको अप्रोच करना कि आप वेल विशर के रूप में इन्फ्लुएंसर का काम करें। और ये जो इन्फ्लुएंसर होता है ना, ये दो से पांच परसेंट वोट को इन्फ्लुएंस करने की क्षमता रखता है। और जितने ज्यादा इन्फ्लुएंसर होंगे और जितने ज्यादा पावरफुल इन्फ्लुएंसर आपके पास होंगे, उतने आपके चुनाव को जीतने की संभावना अधिक होगी।
लेकिन ये ध्यान रखें, जब इन्फ्लुएंसर से बात करनी है तो डायरेक्ट बात नहीं करनी है। डायरेक्ट सीधा अपने प्रचार प्रसार के बारे में बात नहीं करनी होती। हाँ, फंस जाएँगे आप। आपको क्या करना है, रणनीति के तहत बात करनी है, ताकि ऐसा माहौल बन जाए वो व्यक्ति खुद आकर के कहे कि मैं आपके लिए प्रचार प्रसार करूँगा। अब आप कहेंगे साहब ये संभव है क्या? जी हाँ, बिल्कुल संभव है। मैंने कहा nothing is impossible on the surface of earth. राजनीति में कुछ भी असंभव नहीं है, असंभव नाम की चीज नहीं है। बस आपको भरोसा होना चाहिए कि हाँ ये हो सकता है, हो सकता है। उस इन्फ्लुएंसर को उसका, उसको इस तरह से ट्रेन किया जाता है, तैयार किया जाता है, हैम्परिंग की जाती है, और एक बार नहीं की जाती, बार बार की जाती है। जैसे मैंने कहा ना कि एक पत्थर पर एक बार हथौड़ा मारा तो नहीं टूटेगा, लेकिन दरार पड़ेगी, थोड़ा सा नुकसान कर जाएगा वो। ऐसे उस व्यक्ति को बार बार हैम्परिंग कैसे की जाती है, और इनडायरेक्ट हैम्परिंग होती है वो। उस, उस हैमरिंग में क्या करना है हमें, आ, उसका नुकसान कुछ नहीं हो रहा, लेकिन उसको बार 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 ट्रिगर भेजा जा रहा है, और जैसे ही वो ट्रिगर वहाँ लगेगा जहाँ सही पोजीशन पे लगना चाहिए, वो व्यक्ति आपके कैंपेन के लिए, आपकी सपोर्ट के लिए आ जाएगा। उसके लिए जब आप आएंगे ट्रेनिंग में तो मैं आपको गाइड कर दूंगा कि किस तरह से ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई करना है। आइडेंटिफाई करके लिस्ट आपने देनी है, उनसे यूज कैसे करना है वो मैं सिखाऊंगा, रणनीति बनाऊंगा, और डायरेक्ट आपकी बात नहीं होगी, बात तब होगी मतलब जब वो आ जाएंगे तब बात होगी, लेकिन उनके ना या हाँ कर देने तक आपसे बात नहीं कराई जाएगी, क्योंकि अगर हाँ कर दी है तो वो फिर आपसे बात कराना अच्छी बात है, लेकिन अगर ना करता है, मना करता है, तो फिर आपकी इमेज पर बात नहीं आनी चाहिए, क्योंकि मैंने जैसा कहा उम्मीदवार की इमेज या छवि ही बहुत महत्वपूर्ण होती है, उसी से वो चुनाव हारता है या चुनाव जीतता है। एक और चीज जिसके लिए हमें अपने आप को तैयार करना पड़ेगा, और अगर हम तैयार कर लेते हैं तो हमारी चुनाव जीतने की संभावना बढ़ जाएगी, हमारा लोगों के साथ इमोशनल अटैचमेंट। जी हाँ, हमारा देश इमोशनल देश है, और जो लोग जाति धर्म की भाषा की बात करते हैं, वो मिट्टी की बात करते हैं, एक्चुअल में वो हम इमोशंस की बात करते हैं। धर्म भी एक इमोशन है, जाति भी एक इमोशन है, दोस्ती भी एक इमोशन है, किसी पर किया गया एहसान भी एक इमोशन है, आपका या आपके खानदान का, आपके माता पिता का, आपके दादा का, आपके पूर्वजों का, वो भी एक इमोशन ही है। बस हमें यह पता करना है कि सामने वाले के इमोशंस को कैसे कैसे ट्रिगर करके अपने साथ उस इमोशंस के साथ उसे कनेक्ट करना है। लोग अपनी जाति और धर्म के खिलाफ भी चले जाते हैं अगर उससे मजबूत कोई और इमोशन मिल जाए तो। होता है ना, कई बार दोस्ती का इमोशन ऐसा होता है कि दोस्त जाति धर्म नहीं देखते हैं, कई बार प्यार का इमोशन ऐसा होता है कि जाति धर्म नहीं देखा जाता, ऊंच नीच नहीं देखा जाता, रंग रूप नहीं देखा जाता, ये ये इमोशन है। तो जो वर्तमान इमोशन है उससे बड़ा कोई इमोशन तैयार करना, और वो जैसा हर ग्राम सभा के स्तर पर होगा, अलग अलग होगा, हर उम्मीदवार के लिए अलग अलग होगा। कहीं पर जाति का इमोशन ज्यादा मजबूत होगा, कहीं पर धर्म का होगा, कहीं पर क्षेत्र का होगा, कहीं पर पढ़ाई लिखाई का होगा, कहीं पर दोस्ती का होगा, कहीं पर रिश्तेदारी का होगा, लेकिन सबसे मजबूत इमोशन इनके अलावा भी कोई और तैयार किया जा सकता है जिससे आपको सपोर्ट, आपको समर्थन मिल जाए।
अब इससे ज़्यादा यहाँ नहीं बता सकता, बट जब चुनाव की आप तैयारी करेंगे और आप आएंगे रणनीतियाँ सीखने के लिए तो मैं ज़रूर हेल्प करूंगा। अपनी तरफ से जितनी मैं बता सकता था बता दी मैंने आपको। आप इनको इंप्लीमेंट करिए अपने लेवल पर जितना इंप्लीमेंट कर सकते हैं। मैं भी मदद करूंगा, मेरी टीम भी मदद करेगी। कोई डाउट है, कोई सवाल है, कुछ पूछना चाहें तो आप डायरेक्ट मुझसे बात कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन जाएंगे, आपको मेरा नंबर मिल जाएगा, आप मुझसे डायरेक्ट संपर्क कर सकते हैं। किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए हो, कोई डाउट है, कुछ ऐसा है, सवाल पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मेरी टीम आपको रिवर्ट करेगी। आज के लिए इतना ही, आगे किसी और विषय पर बात करेंगे। आपके उज्जवल राजनीतिक भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।